ऐसा भला कहाँ होता है कि हम जब खड़े होकर यहां पर बोल रहे हैं तो हमको याद आ रहा है उस लड़के का एक डायलॉग जब वो कहता है कि हमको समझ नहीं आ रहा है कि हम अपनी जिंदगी में क्या कर रहे हैं। हम रोज सुबह उठकर प्रैक्टिस करने जाते हैं, उसके बाद टीसी की नौकरी करते हैं, उसके बाद शाम को प्रैक्टिस करते हैं और फिर कब सुबह हो जाती है हमको पता नहीं चल रहा है। और उसके बाद सुशांत सिंह राजपूत कहते हैं कि मन कर रहा है कि ये सब कुछ छोड़कर चले जाएं, ऐसा लगता है कि मेरा कुछ भी नहीं हो पाएगा। और ऐसा कहाँ होता है कि पटना का कोई लड़का जो कभी बैकग्राउंड डांसर हुआ करता था फिल्मों में आ जाए और फिल्मों में आ जाए तो एक ऐसा फिल्म करे जिसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन 250 करोड़ के आसपास पहुंच जाए। और उसके बाद सुशांत सिंह राजपूत की कहानी सुनाते वक्त मेरी जबान कांप जाएगी। इसीलिए क्योंकि बिहार के लिए कहा जाता है कि यहाँ के लड़के या तो आईएएस बनते हैं या तो रिक्शा चलाते हैं, लेकिन वो लड़का पढ़ाई में बहुत शानदार होने के बावजूद माया नगरी में गया और माया नगरी में जाकर उस लड़के ने अपने बलबूते अपनी पहचान को कायम किया। वो किसी बहुत बड़े हीरो का बेटा नहीं था, वो किसी बहुत बड़े खानदान से भी नहीं था, लेकिन सुशांत सिंह राजपूत ने जो हासिल किया था वो शब्दों में बयां नहीं किया जा सकता है। आज 21 जनवरी है और आज ही के दिन उन्नीस सौ सतासी में सुशांत सिंह राजपूत का जन्म हुआ था। अगर आज वो इस दुनिया में होते तो बड़ी खुशी से अपना सैंतीसवां जन्मदिन मना रहे होते, लेकिन किसे पता था कि 14 जून 2020 को जब सबकी आंखें खुलेंगी तो आस दोपहर के आसपास एक खबर आएगी और हेडलाइन रहेगा सुशांत सिंह राजपूत अब नहीं रहे। लेकिन इससे ज्यादा अफसोस इस बात का है कि आज भी कुछ महीने पहले किसी एक पोस्टमार्टम वाले ने कहा था कि सुशांत सिंह राजपूत ने आत्महत्या नहीं की थी, उस आदमी का मर्डर हुआ था। हम Bihari होने के नाते आत्महत्या और मर्डर में नहीं पड़ना चाहते हैं। हम तो बस खड़े होकर सुशांत के जन्मदिन के दिन सुशांत को याद करते हुए कुछ सुनाना चाहते हैं। ये सुनाना चाहते हैं कि जब पीके फिल्म में उनको 15 मिनट का रोल दिया गया था तो वो चाहते तो 5 करोड़ रुपया ले सकते थे, लेकिन सुशांत सिंह राजपूत ने डायरेक्टर राजकुमार हिरानी से मात्र 21 रुपए का शगुन लिया था। हम ये बताना चाहते हैं कि सुशांत सिंह राजपूत का बंबई के माया नगरी में कोई गॉडफादर नहीं था। सुशांत वहां जाते हैं, बैकग्राउंड डांसर बनकर नाचते हैं, उसके बाद सीरियल में काम करते हैं और उसके बाद जब काई पो चे आई थी तब लगा था कि इंडस्ट्री को एक और सितारा मिल गया और सुशांत सिंह राजपूत अब पीछे मुड़कर कभी नहीं देखेंगे। और उसके बाद जब 2016 में M S Dhoni the untold story आई तब लगा कि सुशांत सिंह राजपूत एक्टिंग नहीं करते हैं, एम एस धोनी उस फिल्म में एक्टिंग कर रहे थे। सुशांत सिंह राजपूत का फैन बेस इतना बढ़ गया है कि आज उनके ना रहने के बाद भी Twitter पर एक भी ऐसा दिन नहीं होता है कि उनके नाम पर कुछ ट्वीट ना हो।
सुशांत सिंह राजपूत ने बिहार के बच्चों को परिभाषित किया था। उन्होंने बताया था कि अगर आपके अंदर दृढ़ इच्छा शक्ति है, आप कुछ करना चाहते हैं तो आपको करने से कोई नहीं रोक सकता है। सुशांत की मौत किस हालात में हुए इसका कोई अंदाजा हमको नहीं है। हमको ये पता नहीं है कि बंबई में उनकी गर्लफ्रेंड उनके साथ कुछ बदतमीजी की थी या नहीं की थी। हमको नहीं पता है और हमको नहीं जानना है कि वो ड्रग्स लेते थे कि नहीं लेते थे। लेकिन हमको इतना जानना है कि पटना का एक लौंडा जब बंबई में जाकर अपनी छाप छोड़ रहा था तब बिहार को उस पर गर्व क्यों नहीं हो रहा था। और आज जब पटना का वो लड़का बिहार में नहीं है, इस दुनिया में नहीं है, तो हम उसको याद करके तमाम उसकी तारीफ में कसीदे पढ़ते हैं। सुशांत कैसे चले गए ये भी हमें नहीं पता। सुशांत के केस का जो सवाल है उसका जवाब क्यों नहीं मिला ये भी हमको नहीं पता। लेकिन ये पता है कि उनकी फिल्मों को देखकर बहुत कुछ सीखने को मिलता था। उनकी फिल्म आई छिछोरे, छिछोरे हमने देखी और हमने चार बार लगातार देखी। और जब जब छिछोरे में वो कहते थे कि सक्सेसफुल होने के बाद का प्लान तो हम सबके पास होता है, लेकिन अगर सक्सेस नहीं हुए और उसके बाद क्या करना है कोई पूछ ले तो किसी को नहीं पता होता है। ये लाइन हम जब जब सुनते हैं तब तब सुशांत सिंह राजपूत की याद आती है। छिछोरे फिल्म देखकर रोना आता है। जब जब उस लड़के को देखते हैं तो लगता है कि काश ये लड़का यहाँ होता तो हम भी गर्व से कहते कि पटना का एक लड़का बंबई पर राज कर रहा है। हालांकि बिहार के कई लोग राज कर रहे हैं, लेकिन उस यंग लड़के में ये खूबी थी कि वो हैंडसम हंक भी था, उसकी बॉडी भी अच्छी थी, वो अच्छे से पर्दे पर लोगों को लुभा भी लेता था और उसकी एक्टिंग, आह क्या बताए, कितना लाजवाब। सुशांत सिंह राजपूत जन्म जयंती है आज उनका और हम उनको याद कर रहे हैं ये सोचकर कि फिर सुशांत इस दुनिया में आएंगे तो इसी पटना में जन्म लेंगे और इसी पटना से फिर बंबई जाएंगे और बंबई में अपने आप को साबित करेंगे और उन लोगों के बीच साबित करेंगे जिनके पास कई औजार हैं, कई रिसोर्सेज हैं और बहुत कुछ है। बाकी सुशांत के काम को देखा करिए, Bihari होने के नाते भी, भारतीय होने के नाते भी और एक मिडिल क्लास लड़के होने के नाते भी, तब आपको इस बात का एहसास होगा कि उस लड़के का हासिल क्या था। मेरा नाम प्रशांत राय है। आपकी प्रतिक्रिया का इंतजार हम कमेंट बॉक्स में करेंगे। धन्यवाद।